Gharelu upay में आप सभी का स्वागत है। और आज हम जो आपके लिए टॉपिक लेकर आए हैं, सोलर कुकर में बना खाना सबसे बढ़िया खाना क्यों होता है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि सोलर कुकर में बना हुआ खाना सबसे बढ़िया क्यों है और इसे हमें क्यों खाना चाहिए, तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। सोलर कुकर सबसे ज़्यादा उपयोगी है क्योंकि बनावट जो बनावट जो उसकी है उसमें प्रकाश, पवन का स्पर्श और भोजन को बनाते समय जो कि मिलता है, इससे भोजन बहुत ही अच्छा होता है। सोलर कुकर एक ऐसे अद्भुत चीज़ बनी है या बनाई गई है जिसमें सूर्य का प्रकाश सबसे ज़्यादा है, तो सोलर कुकर का खाना बहुत ही अच्छा होता है। लेकिन कौन सा सोलर कुकर? देखिए, एक सोलर कुकर ऐसा आता है जिसमें डिब्बे में बंद करके खाना बनाने के लिए रखते हैं, वो एलुमिनियम का डिब्बा होता है और एलुमिनियम बर्तन में खाना खाना बहुत ही हानिकारक होता है। वो खाना नहीं है हमारे लिए, धीमा जहर है। एलुमिनियम दुनिया का सबसे ख़राब मेटल है, इसमें खाना हमें बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। सोलर कुकर की टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है। बर्तन चीज़ें बर्तन चेंज करें तो एलुमिनियम के बर्तन जब तक हैं तब तक वे सोलर कुकर का खाना जहर है। सिद्धांत के हिसाब से सोलर कुकर भारत की सबसे अच्छी टेक्नोलॉजी है। आप बोलेंगे कि कोई बर्तन बदल के रखें तो अच्छा है। जी हाँ, पीतल रखिए उसमें, कांसा रखिए उसमें, तो सोलर कुकर बनाने वालों के लिए बहुत ही ये उसमें जो खाना बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा खाना होगा। मैं उनसे जो सोलर बनाने मैं उनसे कहता हूँ कि जो सोलर बनाने वाले हैं वो अगर उनसे आप बोलेंगे कि ये सब मेटल अगर यूज़ करते हैं, पीतल कांसा, तो वो कहेंगे कि अगर इसको आप यूज़ करेंगे तो खाना पकने में बहुत समय लगेगा। तो मैं आप लोगों से कहता हूँ कि टाइम बचाने के चक्कर छोड़ दीजिए, क्योंकि यहाँ टाइम बचाएंगे तो कहीं दूसरी बीमारियों को आप अपने साथ ले आएंगे। तो जैसे ही सोलर कुकर का बर्तन पीतल कांसे में आए, आप उसका ज़रूर इस्तेमाल करिए। विज्ञान के हिसाब से यह एलुमिनियम बहुत ही खतरनाक होता है। जी हाँ दोस्तों, तो आप भी जान गए होंगे कि सोलर कुकर में जो खाने बनाए जाते होते हैं वो बहुत अच्छे खाने या सबसे अच्छा, सबसे बढ़िया खाना क्यों होता है और इसे हमें कौन से मेटल में नहीं बनाना चाहिए या कौन से मेटल का हमें प्रयोग नहीं करना चाहिए सोलर कुकर में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव मन में चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।